भाई लोग, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने Fitter Mechanical education YouTube channel पर। तो भाइयों, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें मैं आपके बहुत से doubts step by step clear करने की कोशिश करूँगा इसरो की एग्ज़ाम डेट को लेकर, ठीक है। तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। तो फ्रेंड्स, पहले मैं बात करूँ कि इसरो का एक जो यूनिट है आईपीआरसी, ठीक है। तो इसरो की आईपीआरसी यूनिट की तरफ से एक अभी हाल ही में अपडेट निकल के आया था। जिन स्टूडेंटों ने भी इसरो आईपीआरसी में फॉर्म फिल किया था, चाहे वो टेक्नीशियन बी की बात करूं या टेक्निकल असिस्टेंट वाले स्टूडेंटों की बात करूं, तो डिपार्टमेंट ने जो है उनके लिए एक अपडेट जारी किया था आईपीआरसी के एग्ज़ाम डेट को लेकर, ठीक है। तो आपके एग्ज़ाम डेट की अगर मैं बात करूं तो आपका जो एग्ज़ाम है वो 23 जनवरी 2022 को डिपार्टमेंट ने, आईपीआरसी डिपार्टमेंट ने आपका एग्ज़ाम रखा था, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम डेट इसमें इसमें फ़िक्स हो गया है। आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो ऑफलाइन होगा, ओएमआर बेस्ड आपका जो है इसमें एग्ज़ाम रहने वाला है, ठीक है, आईपीआरसी का, ठीक है। अब बात ये आती है फ्रेंड्स के जो और यूनिट हैं, अगर मैं बात करूँ लाइक सतीश धवन और HSFC human space flight centre, ठीक है, तो उनका एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। महेंद्रगिरी जो अभी आईपीआरसी जो महेंद्रगिरी में स्थित है तमिलनाडु के, उसने तो अपना सारा कुछ क्लियर कर दिया कि भाई मेरा जो एग्ज़ाम है उस यूनिट का जो एग्ज़ाम है वो तेईस जनवरी 2022 को वो ले लेगा, ठीक है। ये आपका क्लियर हो गया है, ठीक है। और उसने सेंटर चॉइस का भी सारा कुछ क्लियर कर दिया, तो भाइयों का ये डाउट्स क्लियर हो गए कि भाई उनका एग्ज़ाम जो है तेईस जनवरी 2022 को। अब बात करें सतीश धवन और HSFC, तो फ्रेंड देखो आप जानते हैं कि जो पहला सबसे भर्ती निकल के आई थी 2019 की वो थी आईपीआरसी, ठीक है। आईपीआरसी जो है फर्स्ट भर्ती थी 2019 की इसरो की। देन उसके बाद ही सारी भर्तियाँ स्टेप बाय स्टेप जो है निकल के आई थी। पहले भाई आईपीआरसी आई, उसके बाद फिर सतीश धवन आई, फिर then HSFC आई, तो बहुत सी फिर विक्रम साराभाई, सारी भर्तियाँ जो है स्टेप बाय स्टेप निकल के आने लगी, ठीक है। तो अभी देखो मैंने आपको बताया था एक वीडियो में, मैंने आपको क्लियर भी किया था कि देखो भाई ज़रूरी नहीं है कि HSFC और सतीश धवन ही पहले एग्ज़ाम ले, आईपीआरसी भी ले सकता है। उसका रीज़न ये है क्योंकि आईपीआरसी सबसे पुरानी भर्ती थी और आईपीआरसी का जो है नोटिफिकेशन सारी यूनिट से सबसे पहले जो है आया था, ठीक है। तो आईपी और जैसा मैंने बताया था वैसे ही हुआ। आईपीआरसी ने अपना सारा कुछ जो है डेट क्लियर कर दिया कि भाई अब आपका एग्ज़ाम है इतने तारीख में आपका रहने वाला है, ये डिपार्टमेंट ने आपको बता दिया, ठीक है। तो जो स्टूडेंट अभी सतीश धवन और HSFC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए मैं बता दूं कि देखो भाई इसरो का भले ही आईपीआरसी ने अपना डेट जारी कर दिया, लेकिन देखो भाई आईपीआरसी जो है इसरो की ही एक यूनिट है, ठीक है। भले ही यूनिट अलग अलग है, सतीश धवन अलग है, आईपीआरसी अलग है, ठीक है, लेकिन डिपार्टमेंट एक ही है, ठीक है। तो जब तक आपका आईपीआरसी का एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक कोई और एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। आईपीआरसी के बाद ही जो है आपकी सारी डेट निकल कर आएंगी, ठीक है। जब तक आपका आईपीआरसी का एग्ज़ाम नहीं हो जाता, मैं फिर से बता देता हूँ, तब तक कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, चाहे वो HSFC की बात करें चाहे वो सतीश धवन की बात करें, ठीक है। एग्ज़ाम डेट आ जाए वो नहीं कह सकता, लेकिन आईपीआरसी के पहले अभी कोई सा एग्ज़ाम जो है इसरो कंडक्ट नहीं करा सकती, ठीक है।
तो आईपीआरसी ने अपना डेट फाइनली जारी कर दिया है। आपका जो तेईस जनवरी को एग्ज़ाम रहेगा, अब वो चेन्नई में मिलेगा आपको सेंटर या नगर कोइल करके एक जगह है वहाँ पर मिलेगा, वो डिपार्टमेंट के ऊपर है, ठीक है। लेकिन मैं बात करूँ सतीश धवन का एग्ज़ाम आपका, तो देखो भाई लोग, सतीश धवन का अगर मैं बात करूँ तो एग्ज़ाम ये लगभग इसकी जो डेट है वो फरवरी तक आ जाएगी, ठीक है। सतीश धवन की अगर मैं बात करूँ तो फरवरी में जो है इसकी डेट आ सकती है, ठीक है। अगर HSFC human space flight centre की बात करूं तो इसका फरवरी में एग्ज़ाम हो सकता है, जनवरी में अगर डेट आ जाए तो, ठीक है, क्योंकि HSFC का बेसिकली एग्ज़ाम हो ही चुका है, सारी जो ट्रेड्स हैं, सारी जो ब्रांचेस हैं उनका एग्ज़ाम हो चुका है, बस कुछ टेक्निकल असिस्टेंट में ट्रेड बची हैं और कुछ आईटीआई स्टूडेंट के लिए बची हैं, उनका जो है डिपार्टमेंट को एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है, ठीक है। तो अभी जो है आईपीआरसी का तो है ही भाई फाइनल के तेईस जनवरी को होने वाला है, लेकिन जो अगर हम HSFC की बात करें तो फरवरी में जो है इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकती है फरवरी के लास्ट मंथ तक HSFC का, ठीक है। क्योंकि जनवरी में तो मुश्किल है, ठीक है, जनवरी में क्योंकि दो यूनिट का एक ही मंथ में बहुत मुश्किल है एग्ज़ाम, दो यूनिट का एक ही मंथ में नहीं हो सकता, मैं इसरो की बात करूँ तो, ठीक है, अदर किसी डिपार्टमेंट की नहीं, इसरो की। तो दिसंबर में तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि देखो भाई एक महीने पहले ही आपका लगभग बीस दिन पहले आपका इसमें डेट आ जाता है एग्ज़ाम का, जैसे अभी जो है आईपीआरसी का आईपीआरसी का डेट निकल के आ गया, ठीक है भाई। तो इसमें आपका मैं बात करूं तो लगभग एक महीने पहले आपका इसमें डेट आ जाएगा, ठीक है। Then उसके बाद ही आपका सारा कुछ क्लियर होगा कि भाई आपका एग्ज़ाम कब होना है, क्योंकि अभी आईपीआरसी ने अपना डेट जारी कर दिया है, ठीक है। तो जब तक आईपीआरसी का एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक दूसरे डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी अपडेट अभी जारी नहीं हो सकता किसी भी एग्ज़ाम डेट को लेकर, ठीक है। तो अभी दिसंबर तो चला जाएगा, जनवरी भी आपको लगभग वेट करना होगा, ठीक है। Then फरवरी में ही आपको एग्ज़ाम देखने मिल सकता है, ठीक है। अपडेट अगर जनवरी में आ जाए तो ये नहीं कह सकता, लेकिन एग्ज़ाम जो है आपको फरवरी या फरवरी के बाद ही देखने मिलेगा, क्योंकि इसरो का एक नियम है कि जब तक इसरो का अगर कहीं एग्ज़ाम हो रहा है तो दूसरी यूनिट इसरो का एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराती, ठीक है। जब तक इसरो अपना सारा कुछ फाइनल कर लेगा then उसके बाद ही किसी अदर यूनिट का फॉर्म फिल होगा, ठीक है। तो आईपीआरसी वाले तो अभी भाई तैयारी करें क्योंकि उनका एग्ज़ाम है। अगर मैं सतीश धवन और HSFC की बात करूँ तो ज़रा और वेट करना पड़ेगा उन भाई लोगों को, लगभग एक मंथ या डेढ़ मंथ, दो मंथ, ठीक है, इतना तो आपको वेट करना ही होगा। उसके बाद जो है आपको एक डिपार्टमेंट की तरफ से फिर से अपडेट देखने मिल जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम हो जाएगा, ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ, लेकिन एक एक्सपेक्टेड डेट अगर मैं बताऊँ तो आपको लगभग एक डेढ़ मंथ और आपको वेट करना होगा जो सतीश धवन और HSFC का एग्ज़ाम है। मुझे लगता है कि HSFC पहले ही कंडक्ट करा लेगा अगर कंपेयर करें हम सतीश धवन से, ठीक है। तो ज़रा और वेट कर लो, लगभग एक से डेढ़ मंथ जो है आपको वेट करना होगा, तो सतीश धवन और HSFC का भी जो है क्लियर कर देगा उसका डिपार्टमेंट, ठीक है। तो अभी आप तैयारी करना है आपको आईपीआरसी की। आईपीआरसी का जो एग्ज़ाम है वो तेईस जनवरी 2022 को डिपार्टमेंट ने जारी कर दिया है, सबको शॉर्ट लिस्टेड भी किया गया है, उसमें सारे स्टूडेंटों ने नाम भी देख लिए अपने, तो लगभग बहुत से स्टूडेंटों को उसमें शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यही अपडेट देनी थी कि स्टूडेंट परेशान होता है एग्ज़ाम डेट को लेकर कि भाई मैंने सतीश धवन का बहुत से मोस्टली स्टूडेंट ने बहुत से एग्ज़ाम मतलब जो है स्टूडेंट ने फॉर्म डाला है सतीश धवन का। सबसे ज़्यादा जो अगर मैं बात करूँ तो सतीश धवन में ही फॉर्म फिल हुए हैं, ठीक है। तो उसी के ज़रिए मैं ये चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि भाई एक से डेढ़ मंथ और वेट कर लें, सतीश धवन भी अपना कुछ ना कुछ जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट जारी कर देगा, ठीक है। अपनी तैयारी अब ना छोड़ें, अपनी तैयारी को आप कंटिन्यू रखें, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आपको क्या करना है। अगली वीडियो में फिर से एक अपडेट लेकर आऊँगा इसरो के लिए, तो तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम एंड बाय बाय।